हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel snake lover DK में। तो चलिए, एक और फ़ोन आया था हमारे गांव से ही, चल के देखते हैं कौन सा सांप है, फिर आपको उसके बारे में हम जानकारी देंगे। हमारे साथ वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों, आप जो वीडियो में ये सांप देख रहे हैं, इसको इंग्लिश में स्पेक्ट्रल कोबरा बोलते हैं, हिंदी में नाग। साइंटिफिक नेम इसका नाजा नाजा होता है और इसको खरीश भी बोलते हैं, गैंहुमन भी बोलते हैं और पलटू सांप के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये बहुत पलटता है। और अभी ये बहुत छोटा है, पर इसमें भी दोस्तों जहर है। पर मैं ऐसे ऑडियो रिकॉर्ड करके इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि वीडियो में जो ऑडियो था उसमें शोर शराबा बहुत था, इसलिए मुझको कट करना पड़ा और स्पीकर से रिकॉर्ड करना पड़ा। और दोस्तों, आपको इस सांप के बारे में बता दूं तो ये बहुत ही जहरीला होता है। वीडियो को देखकर आप ऐसी गलती ना करें, क्योंकि ये एक्सपर्ट के लिए और प्रोफेशनल है, जो सालों से करते हैं बिना ट्रेनिंग प्रशिक्षण के। आप ऐसा बिल्कुल ना करें। हमने इसको बहुत दिनों से सीखा है, फिर ऐसा कर रहे हैं। आप ऐसी गलती ना करें इसको देख के, क्योंकि ये बहुत जहरीला है और जान भी जा सकती है आपकी। तो प्लीज़ वीडियो को देखकर आप ऐसी गलती ना करें। तो दोस्तों, आप वीडियो को देखकर ऐसी गलती ना करें, क्योंकि ये बेजुबान जानवर है और ये किसी को पहचानता नहीं है कि आप इसके अपने हैं, आपने इसको सिखाया, आपने इसको पाला है। क्योंकि सांप के अंदर जो सीखने की क्रिया को नियंत्रित करता है, जो दिमाग का एक हिस्सा होता है जिसका नाम होता है सेरिबुलर हेमिस्फीयर, वो इसके अंदर नहीं होता है। वो क्या नाम है, सीखने की क्रिया को नियंत्रित करता है, जो इसके अंदर नहीं होता है। इसलिए सांप सीख नहीं सकते, ना किसी को पहचान पहचान सकते हैं, क्योंकि ना इनकी आंखों में रेटिना होता है, ना ये फ़ोटो खींच सकते हैं। सब अफवाह वाली बात है। तो दोस्तों, मैं आपको एक आंकड़ा बताना चाहता हूँ अपने भारत में, जो कि सारे सांप जहरीले नहीं होते हैं। आम आदमी सोचते हैं सारे सांप जहरीले होते हैं और उनको बेजुबान को मार देते हैं, पर ऐसा ना करें, क्योंकि सारे सांप जहरीले नहीं होते हैं। अपने भारत में जो है साढ़े सात सौ प्रजातियाँ पाई जाती हैं सांपों की, जिनमें से ढाई सौ प्रजातियाँ ही जहरीली होती हैं, जिनमें से चार परसेंट सांप जो जहरीले होते हैं जो घरों में आ जाते हैं, जैसे कि रसल वाइपर जिसको गधेना बोलते हैं, कॉमन क्रेत जिस पे चिट्टी चिट्टी धारी होती है, ब्लैक ब्लैक होते हैं, छोटे ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं, नॉर्मल छोटे ही पाए जाते हैं, वो हो गया।
और भी एक दो सांप हैं जो जहरीले होते हैं, जो घरों में चूहों, चूहे को खाने, मेंढक खाने और गरमाइश के लिए घरों में आ जाते हैं।
हेलो दोस्तों, देख सकते हैं आप अभी ये स्पेक्ट्रल कोबरा जो बोतल में आपके सामने, ये इसको हम रिलीज करने जा रहे हैं जंगल में। हमारे साथ बने रहिए।
हेलो दोस्तों, ले आए हम ये फॉरेस्ट में इसको स्वच्छ, इसके अनुकूलित वातावरण में रिलीज़ करने। आप देख सकते हैं Spectacled Cobra.